नमस्कार आप देख रहे हैं इंडेन टीवी न्यूज मैं मलोज खंडेलवाल हम आज मंडावर में जो है मतदान केंदर संख्या पच्पन पर मौझूद हैं लोकसभा इलेक्शन दो हजार चोईस के दोरान जो इलेक्शन हो रहे हैं और आप देख रहे हैं कि नजारा धूप क कि वज़े से गर्मी की वज़े से बिल्कुल निल वोटिंग चल रही है और अभी तक 25 परसेंट करेंट के सम्तिंग वोटिंग हुई है और देड़ बजे का टाइम हो चुका है और इस दौरान देखे कुछ महिला है हैं हमारे साथ जो वोट डालने हुई हैं और इनने बोट दिया है आपको कैसा महसुस हो रहा है और लोगतंतर में आपने जो बागी दारी निबाई उसके लिए क्या संदा इदे नचाहिए मर्चेनल के मार्चन के अच्छा है आप कुछ कहना चाहिए वोट तो सभी को देना चाहिए पास साल में एक बर अधिकार मिलता है तो कि हसाल एक बागी देना तुन साल में आ हो पना आप कर में अच्छा कर करना है आपको आपको बोत जॉलक दालते करे वρώ करे है कैसा मैसूस हो रहा है तो आपको बोट ढूल निर्मान कर के खे लिए गॡंकार करेंगे और अच्छी सरकार बनेगी इस वारी आपको शरकार इनका कहना है कि इनोंने अच्छे गोर्टिंग करके अच्छे लोक्तात्र निर्मान में भागिदारी निभाई है और इसी के साथ मैं मनुझ खंडेलवाल इंडियान टीवी नूज के साथ आपका धन्यवाई हम अभी इन्डियान टीवी के साथ यहां बूच संक्या 50 पर मौझूद है जो कि हमारे मंडावर शेत्र के पीच का बास थोड़ी का बास में मौझूद है और प्रात्मिक स्कूल है यहां बूच संक्या 50 पर कारिरत मतदान प्रणाली जारी है तो इसी दौरान हमारे साथ जु कामना है और हम जानना चाहेंगे कि जो यहां मतदान हो रहा है वो अभी तक कितने प्रतिशात हो चुका है सर सारे गाहों के लोग थोड़ी से साधी विभाव का प्रोग्राम चलगा है इस हिसाब से थोड़ी लगातार आ रहे हैं तो थोड़ी उस बज़े से चुनाम चुनाव कि यह कितने प्रतिशत तक आप पहुंचा सकेंगे इसको कितनी संभावना है तो कोई बता नहीं सकता लेकिन आइडिया लगाया जारा कि जैसे जैसे मुद्धा निकल के आएंगे और जिए मद्धा निकल गया तो यह 60-50% के आस-पास मद्धान होना संभावत है कि शाम तक जैसे जैसे दूब गटेगी समय के साथ साथ 6 बज़े तक मत्धान जो होना है उसमें साथ से 65% तक होने की संभावना है और ज्यादा भी हो सकता है और इसी दोरान हमारे साथ यहां जो बूत एजेंट हैं भाई दिनेज जी नारेडा इन से जानना चाहेंगे क चाहां मत्धान परतीचत किस तरीके करहा है और अभी तक जो मत्धान रहा हूं वो सुर्वर ह सब्सक्राइब करें जैसा कि मैं सबी जगे जाके आया हूँ तो श्यादी विवाहा और इस दोरान यह धूप चिलचलाती हुई यह मतदान प्रणाली में बहुत बड़ी बादा बनी है तो इसके दोरान ही हमारे साथ जुड़ी है पूर सरपंच कुसम लताजी तो आप इसके बारे में हमारे चैनल के मादम से लोगों को क्या संदेज देना चाहिए जो मतदान के दोरान धूप और शादी विवाहा को लेक आप एक आप अधर जागरूप लोग है वो तो आपकर करें और बागी नहीं है वो तो इसके तो देखो इन पर संदेज तो कम जाएगी वोट्टिंग के तोर पे इतने वोट होनी पाएगी जितने होने चाहिए ते अगर ये साधी का महुन नहीं रहता तो साइब को कि यह बात देखने हम आई है कि लोग सब चुनाव है जो कि एक बहुत बड़ा इलक्षन होता है और छेत्र का एक जो नेता चुना जाता है वो बड़े इस्तर पर चुना जाता है इसी के कारण इसका जो रुजाने लोगों के प्रती गरामीड छेत्र में वो कम रहता है ऐसा जनता का मानना है तो आप इस बारे में क्या कहना चाहिए देखो बड़े इलक्षनों के जैसे आम लोग जनता जो होती है इसमें बढ़ चड कर भाग वो लेता है जो सक्रिय लोग रहते हैं आम लोग नादिक जो है छेत्र में रहने वाले उन्हें इन चीजों से इतना प्र अगर जिस सकार से पार्टी अगर चुनाओ के टाइम पर आगे रेलिया निकालती है आगे उनकी समझ्याओं को सुनती है अगर पूर में ऐसे करके चले वे पूरे पाक साथ तो इतना किसी बहरत तो निक्याओ करती लेकिन ये तो पार बस चुनाओ की तक्तर में आगे पू पार्टी का मानना है है कि जो राजितिक पार्टी है जो जो अबाई यहे बड़ा उलक्षन है लोकसाबा इलेक्शन जिसमे जो कंडिडिए होते हैं वो चुनाओ के समय पर recollect के सबस्क्राइब सबस्क्राइब यां चुनाव में मतदान करने आएं मैं बहुत-बहुत इनका आवार जातना चाहूंगा और आप हमारे चैनल के माध्यम से लोगों को क्या संधेश देना चाहिए जागरूक करना चाहिए हम उननचास संक्या बूत उननचास पर मुझूद हैं मंदावर के बूत संक्या उननचास पर और हमारे साथ CRPF के जवान जो चुनावी डूटी में यहां आए हुए हैं आपका नाप अच्छी आई हैं आप आप नाप जो चुनाव दूटी में आप यहां पर लगे हुए हैं आपको कैसा नुपा रहा और मत्दान का क्या रूजान रहा क्या पताना चाहेंगे आप आप से अभी तक का जो मधदान रहा वो शांति पूरवक रहा और आगे भी आपको उम्मीद है कि शांति-पूरवक तरीके से आप संपन कराएंगे हाँ, हुआ, हम संपन करा लेंगे इस मधदान आपका नाम विशंबर पाकिल जी है आप भी CRPF से ही हैं आप कहा से आए हैं सोनी पजी अरियाना से आए हुए हैं और ये भी चुनाग डूटी में हुए हैं तो आप इस चुनाग में जो आपने डूटी दी है लोकतंत्र के इस महापर्व में और यहां मंदावर चेत्र में आप 59 संक्या बूट पर आए हुए हैं तो आपको कैसा अनुबव रहा आपका यहां पर किस सभी लोग पढ़िया हैं अच्छे तरीकर से बोट डाल रहे हैं मर्दान सांति पूर्वर चल रहा है आगे भी चल सकता है अनुबवाद दैन्यवाद हमारे साथ यहां बूट संक्या 49 पर लगे हुए तियो फस्ट कैलाज संजी मीना है और यह हम इनसे जानना चाहेंगे कि इस बूट संक्या पर अभी तक कितने प्रतिशत मतदान हुआ है और किस तरीके का मतदान रहा है शांति पूर्वक तरीके का रहा है किसी तरीके की कोई जो है जो है गतिवीदी संदिक गतिवीदी तो नहीं रही तो वह जानकारी देंगे हमें सब्सक्राइब तो आप जो है अमारे चैनल के मातदम से दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे मैं यह संदेश देना चाहुआ है कि यह एक तरह से महाकूंगर और बहुत बड़ा पर वह देश्चा गदेशना तो मैं तो यह करना चाहुआ है जो भी मतलब जो मद्दाता है वो करीब करीब सब जो आएं और अपने मतलब जो बनती है जो भी इनके उसे तो एक बहुत बड़ा प्रधातंतर है बहुत बड़ा पावर होता है इनका मानना है कि इस लोगतंतर के मापर्व में हम अच्छे से भागीदारी निभाएं अधिक स अधिक बड़्चर का मतदान करें और एक अच्छे लोगतंतर का निर्मान करें तो इसी के साथ मैं आपका दन्यवाद देना चाहूंगा चैनल के माद्धम से बहुत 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 हमारे साथ यह है राजकी है सीनियर कन्या माविद कन्या पाठशाला है उच्छ प्रात्मिक इसमें आई वे हैं यहांपर कुछ माद्धिक पाठशाला और इसमें चोवन और पच्छ विदान सभा के 54 प्रक्षमन नंबर का बूट केंद्र है और यहां पर हमारे साथ जो यह लो है राकिल कुमार जी मंगल इनसे हम बात करेंगे कि अभी तक कितने प्रदिश्यत मद्धान रहा और कैसा रहा मत्धान तो राखेजी हमें हमारे दर्शकों के आप हमारे चैनल के जो है 25-26 परसें मत्धान हुआ है कुछ दूप की वज़े से शाधी विभाण है इस वजे से मत्धान खम तो शाधी विवाओं का जो असर मत्धान पर रहा है को वो कि शाम तक कुछ कभरेज होने का आपको आसार नजर आ रहे है या कैसा क्या रहेगा शाम तक कुछ बढ़